गुड मॉर्निंग बच्चों। बच्चों, हमारा लेसन चल रहा है नटखट चूहा। इसकी हम बहुत सारी एक्सरसाइज कर चुके हैं। आज हम एक्सरसाइज जो करने जा रहे हैं वो जैसा कि आप देख सकते हो पेज 94 पर है। पेज 94 पर ये एक्सरसाइज है, एक अनेक, खाली जगह भरो, एक अनेक से आपको खाली जगह भरनी है। बच्चों, मैंने बहुत बार आपको ये एक वचन बहुवचन सिखाए हैं और ये भी बताया है कि जब हम जहाँ पे लास्ट में बड़ी की मात्रा होती है और जब हम उसका बहुवचन बनाते हैं तो वो छोटी की बदल जाती है और लास्ट में या लग जाता है, या। तो इसी तरह हम इनको चेंज करेंगे। जैसे मैंने चेंज करके लिखा है, इस कमरे में दो खिड़कियाँ हैं। ब्रैकेट में लिखा है आपका खिड़की और हमने उसको चेंज करके उसका बहुवचन लिखा, अनेक लिखा, खिड़कियाँ, खिड़की एक खिड़की और खिड़कियाँ दो खिड़कियाँ हैं तो खिड़कियाँ हो जाएगा। क की मात्रा छोटी की हो जाएगी और यहाँ आ जाएगा, यहाँ के ऊपर चंद्र बिंदु लगेगा। इसी तरह अगला है, बुआ समीना के लिए ढेरों कॉपियाँ लाई, कॉपियाँ लाई तो कॉपी से पी पर जो है मात्रा छोटी की हो गई और लास्ट में यहाँ लग गया। अगला वर्ड लड़की दिया हुआ है, मैदान में फुटबॉल खेल रही हैं तो हम उसके बनाएंगे लड़कियाँ, लड़की से हम चेंज करेंगे लड़कियाँ। गोविंद तेज़ी से डैश चढ़ रहा है, सीढ़ी, सीढ़ी का बहुवचन होगा सीढ़ियाँ, ढा की मात्रा छोटी किया जाएगी तो गोविंद तेज़ी से सीढ़ियाँ चढ़ रहा था। लास्ट वाक्य है, गंदी जगह पर मक्खियाँ भिन भिनाती रहती हैं, मक्खी का बहुवचन बनाएंगे मक्खियाँ। तो इस तरह से ये हम इसको चेंज करके भरेंगे, एक वचन से बहुवचन बनाएंगे, एक से अनेक बनाएंगे। एक मतलब एक चीज़ और अनेक मतलब बहुत सारी चीज़। और ये सारे वर्ड वो हैं जिनके लास्ट में बड़ी की मात्रा है। एक वचन बनाते बनाते समय हम इसको बड़ी की मात्रा लगाते हैं एक वचन में, और बहुवचन बनाते समय ये बड़ी ई की मात्रा छोटी ई में बदल जाती है और लास्ट में या आ जाता है। अब जैसे लास्ट वर्ड देखिए मक्खियाँ, तो ये मात्रा जो है छोटी ई की, छोटी ई की मात्रा आधे क पर चली जाएगी, ख पर आने के बजाय, क्योंकि इसका एक नियम होता है कि जब ये मात्रा इससे पहले आधा अक्षर होता है तो ये उस पर लगती है। तो यहाँ बनेगा मक्खियाँ, मात्रा लगेगी क पर। तो बच्चों आज के लिए इतना ही। इसमें होमवर्क है कि आप अपनी किताब में ही इसको भरेंगे। थैंक यू बच्चों, ओके।